नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आप jharkhand के रहने वाले हैं और jharkhand के किसी भी सिटी से आप मैरिज रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए ये एक बेस्ट ट्यूटोरियल मैं दिखाने जा रहा हूं, जिसके माध्यम से आप jharkhand में मैरिज रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कर सकते हैं। यदि आप court marriage करना चाहते हैं तो उसके लिए भी क्या प्रोसेस होगा वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले आइए ट्यूटोरियल देखते हैं।
तो दोस्तों हम सबसे पहले जाएंगे गूगल पे। गूगल पे टाइप करेंगे मैरिज रजिस्ट्रेशन इन रांची। जब आप ये टाइप करेंगे मैरिज रजिस्ट्रेशन इन रांची तो ये आपका जो है लिंक सबसे पहले service dot India dot G O V dot in का एक लिंक खुलेगा। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको दिख रहा होगा कि apply for marriage registration certificate in Jharkhand. जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये वाला पेज आपको खुल जाता है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आपको खुल जाता है। यहाँ पे आपको सारा चीज़ बताया हुआ है कि सर्विस डिस्क्रिप्शन क्या है, एप्लीकेशन फॉर्म क्या है, ग्रीवांसेस, पॉलिसी डिस्क्रिप्शन और अप्लाई फॉर सर्विस है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें ये जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के द्वारा ये रजिस्ट्रेशन, मैरिज का रजिस्ट्रेशन कराया जाता है और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू ही रिस्पॉन्सिबल होती है मैरिज रजिस्ट्रेशन के लिए। इसमें आपको और भी चीज़ें मिल जाएंगी, लाइक एप्लीकेशन फॉर्म अवेलेबल नहीं है, ग्रीवांस पॉलिसीज़ जो है ये यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको ये अप्लाई फॉर सर्विसेज के लिए जाएंगे तो ये अंडर सर्विस मॉडिफिकेशन दिख रहा है। तो कई बार ये जो लिंक है वो काम करता है, कई बार नहीं करता है। इसीलिए आपको ज़रूरत होती है Advocate के सपोर्ट की, क्योंकि इसमें कई सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स बनाने होते हैं जो नहीं बना सकते हैं या सर्वर नहीं चल रहा है। गवर्नमेंट ने तरीका तो बना दिया लेकिन उसको इफेक्टिवली लागू नहीं किया है, जिससे कभी कोई ना कोई प्रॉब्लम होता रहता है या आप जाते हैं खुद से तो कई सारे सवाल पूछते हैं। तो इसलिए अगर आपको tatkal court marriage रांची या jharkhand या jharkhand के किसी भी सिटी से करना है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात करेंगे तो हम आपकी पूरी सहायता कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, यदि आपको, आप jharkhand के रहने वाले, jharkhand के किसी भी सिटी के रहने वाले, जमशेदपुर, रांची या कहीं के भी रहने वाले हों, अगर आपको court marriage या मैरिज रजिस्ट्रेशन करना है, अगर आप कपल हैं, आपको घर से छिप के शादी करनी है, तब आपको किसी Advocate की सहायता लेनी चाहिए। और अगर आप Advocate की सहायता लेना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट Lead India डॉट लॉ पर विजिट कर सकते हैं। जो कॉल करने का जो समय है वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक है। तो बेहतर ये होगा कि love marriage अगर करना है तो एक्सपर्ट के माध्यम से करें, और केवल मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना है तो आपको जो मैंने ट्यूटोरियल दिया है, ट्यूटोरियल दिखाया है, उसको फॉलो करें, उसके माध्यम से भी आपका मैरिज रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। डॉक्यूमेंटेशन एक बहुत ही गंभीर पार्ट होता है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन में बहुत दिक्कतें होती हैं। अगर आपने सही तरीके से नहीं किया तो उसमें परेशानी हो सकती है।
और अब आपके मन में एक सवाल होगा कि ठीक है, अब मुझे प्रोसेस मालूम चल गया, डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे इसके बारे में भी जानना है। शादी कर भी लें, एक कपल है, घर से छिप के शादी करना चाहते हैं, प्रोटेक्शन कैसे मिलेगा इसकी भी आपके मन में चिंता होगी। तो आइए वीडियो में आगे देखते हैं। डॉक्यूमेंट के बारे में जानने से पहले जानना जरूरी है लड़कियों की और लड़के की शादी की लीगल एज क्या है। मुझे आपको एक सर्वे दिखाना है। ये सर्वे मैंने खुद कराया था, 2000 कपल्स के ऊपर कराया था, जिसमें 10% लोगों ने अभी भी ये बोला है कि लड़कियों की शादी की एज 21 वर्ष है। आप सोच के देखिए, लड़कियों की शादी की जो एज है वो 18 वर्ष, कंप्लीट 18 वर्ष होनी चाहिए। तो कितना कंफ्यूजन है, कोई रनिंग 18 वर्ष कह रहा है, कोई 21 वर्ष कह रहा है। तो आप इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल ऑथेंटिकली जान लीजिए कि लड़कियों की शादी की एज 18 वर्ष है और लड़कों के शादी की एज जो है 21 वर्ष है। इसको प्रूफ करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। डॉक्यूमेंट टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट, जिस पे भी डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ हो। अगर पढ़े लिखे नहीं हो तो बर्थ सर्टिफिकेट हो तो भी चल जाएगा। इसके अलावा आप दोनों का आधार कार्ड चाहिए और दोनों की आईडी प्रूफ चाहिए। डॉक्यूमेंट्स की कमी हो तो आप हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिए, हम गाइड कर देंगे। एक और इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी आप शादी के लिए जाते हो तो विटनेस की भी रिक्वायरमेंट होती है। दो, कहीं कहीं दो विटनेस लगते हैं और कहीं तीन विटनेस लगते हैं। तो ये मैक्सिमम विटनेस लगते हैं, फैमिली से हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी भी साइड से हो सकते हैं, लड़के या लड़की किसी भी साइड से हो सकते हैं, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके डॉक्यूमेंट की बात करें तो दोनों का आधार कार्ड जरूरी होता है और एक आईडी प्रूफ जरूरी होता है, और वो भी बालिग होने चाहिए तभी वो विटनेस बन सकते हैं। आपने शादी करने का प्रोसेस जान लिया, आपने ये जान लिया कि डॉक्यूमेंट की क्या रिक्वायरमेंट है। अब ये जानना जरूरी है कि एक कपल जिसके मन में सबसे ज्यादा इनसिक्योरिटी होती है कि court marriage के करने के बाद से जो सिचुएशन डेवलप होंगे उससे कैसे निपटा जाए। यदि लड़के के घर पे लड़की के घर वाले चले आए, मार पिटाई करने लगे, गाली गलौज करने आ, आ जाएं, बहन को लेकर के बोले कि तुम्हारे बहन को भी मैं लेके जाऊंगा, कई ऐसी ऐसी बदतमीज बातें बोली जाती हैं। तो इन सिचुएशन से निपटने का तरीका ये है कि जब कभी भी आप court marriage करते हो तो ये दिमाग में रखो, ध्यान में रखो कि court marriage करने से आपको कोई रोक नहीं सकता, चूंकि आप बालिग हैं। आपके फादर या मदर भी चाहते रोकने के लिए और आप अपने जिद पे अड़े होते कि मुझे करना है तो रोक नहीं सकते थे, क्योंकि कानूनी रूप से आपको यह अधिकार मिला हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि कानून आपके साथ में अगर प्रॉपर तरीके से शादी हुई है। हाँ, कुछ स्टेप्स लेना जरूरी है जो प्रोटेक्शन के लिए जरूरी होता है, जैसे इंटीमेशन लेटर, न्यूज़पेपर पब्लिकेशन, इसके बारे में हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिए, वो आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। और साथ ही साथ अगर बहुत जरूरत हो तो हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन। ये सारे स्टेप्स ऐसे हैं जो अगर आपने लिए तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कोई भी व्यक्ति कानूनी रूप से आपको टच भी नहीं कर सकता है और आपको किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होगी, ना ही कोई व्यक्ति आपके घर पे आके धमका सकता है।
फिर भी अगर कोई धमका रहा है तो एविडेंस कलेक्शन बहुत जरूरी है। अगर फोन पे धमका रहा है तो रिकॉर्डिंग करिए, अगर सामने से आके धमका रहा है तो वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए, क्योंकि वही आप दिखाएंगे एसपी ऑफिस में, थाने में कि यह व्यक्ति कैसे धमका रहा था, और एसपी ऑफिस और थाना वाले, थाने वाले नहीं सुनेंगे तो हम कोर्ट में दिखाएंगे। क्योंकि हमारा डॉक्यूमेंट सही है, क्योंकि Marriage Certificate सही है, तो कोई भी हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.